दोस्तों देखिए, इस डब्बे में campus का रनिंग शू है। यहाँ पर देखिए ऊपर में इसके वेबसाइट का नाम लिखा हुआ है। तो सबसे पहले आप इस डब्बे को चारों तरफ से देख लीजिए कि ये डब्बा किस प्रकार का है। देख लीजिए, ये डब्बा आपको इस तरह से दिखता है। देख लीजिए, मैं आपको इसे पीछे तरफ भी दिखा देता हूँ कि पीछे तरफ किस तरह से दिखता है। देख लीजिए, इस तरह से दिखता है। और मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर जो ये स्टिकर लगा हुआ है, इस स्टिकर में इस डब्बे के अंदर जो रनिंग शू है उसका सारा डिटेल यहाँ पर दिया हुआ है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है साइज नौ नंबर का ये रनिंग शू है इसके अंदर, इस डब्बे के अंदर, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये कब का बना हुआ है उसका डेट दिया हुआ है। तो आप जब भी कोई भी जूता खरीदें तो डेट देख कर ही खरीदें। देखिए ये अभी हाल का बना हुआ है, दस दो हज़ार उन्नीस का बना हुआ है। अब देखिए यहाँ पर इस जूते का दाम लिखा हुआ है फाइव हंड्रेड सिक्सटी नाइन रुपीज़ लिखा हुआ है, यानी कि पाँच सौ उनहत्तर रुपये लिखा हुआ है। लेकिन इस जूते का दाम इतना कम होने के बावजूद इस पर पंद्रह परसेंट डिस्काउंट अलग से दिया गया है। तो मैंने दुकानदार को चार सौ अस्सी रुपये दिए हैं इस जूते का, तो मुझे इसका दाम चार सौ अस्सी रुपया पड़ा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये क्यूआर कोड है। इस क्यूआर कोड को जब मैं स्कैन करूँगा तो आपको पता चल जाएगा कि ये इस company का जूता असली है या नकली, ठीक है। तो ये मैं आपको बाद में करके दिखाऊंगा। पहले मैं आपको इस डब्बे में जो जूता है उसे निकाल कर दिखाता हूँ कि इसके अंदर जो रनिंग शू है वो देखने में किस तरह का लगता है। पहले आप इसे देख लीजिए, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर कागज़ भरा हुआ है, दोनों ही जूते के अंदर इस तरह से कागज़ भरा हुआ रहता है। इसी तरह से आपको जब नया जूता खरीदेंगे तो इसके अंदर कागज़ ही भरा हुआ रहता है, ठीक है। तो अब देखिए ये जूता इसके अंदर देखिए इस तरह से ये लिखा हुआ है।
अब आप इसे नीचे तरफ देख सकते हैं, एक्शन लिखा हुआ है। ये नीचे तरफ इस तरह से दिखता है, जूते का बिल्कुल नीचे तरफ इस तरह दिखता है, ठीक है, देख लीजिए। अब देखिए इस डब्बे पर यहाँ पर क्यूआर कोड है और यहाँ पर इसका नंबर है। अब मैं इसे स्कैन करूँगा तो ये देखिए, स्कैन करूँगा मैं, यहाँ पर ये स्कैनर है, देखिए ये वाला स्कैनर है, तो इससे मैं स्कैन करता हूँ तो क्या होगा, तो आपको ये बता देगा कि आपका ये जूता जो campus का है ये असली है या नकली, ठीक है। तो देखिए मैं इसे स्कैन कर रहा हूँ। स्कैन करने के बाद क्या होता है वो आप देख लीजिए। देखिए ये स्कैन हो गया। यहाँ पर नीचे में लिख रहा है गो टू वेबसाइट, तो यहाँ पर क्लिक करना है, तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद क्या होता है वो आप देखिए। देखिए ये खुल रहा है, देखिए ये खुल गया। खुलने के बाद ये देखिए आपको इस तरह से दिखता है, ठीक है, देख लीजिए ये आपको इस तरह से दिखेगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसमें मोबाइल नंबर मांग रहा है तो आपको मोबाइल नंबर देना होगा, ठीक है। तो आप अपना मोबाइल नंबर इसमें डाल दीजिएगा। यहाँ पर देखिए ये नंबर जो लिखा हुआ है, ये नंबर इस डब्बे में देखिए इस जगह पर लिखा हुआ है, सेम नंबर ही इसमें लिखा हुआ है, ठीक है। अब देखिए आपको यहाँ पर नीचे में मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको क्या करना है, इस वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको दिखाता हूँ, ठीक है। देखिए मैंने मोबाइल नंबर डाल दिए। अब मैं वेरीफाई पर क्लिक करता हूँ तो अब देखिए ये इस तरह से खुल जाता है, देख लीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको करना ये है कि इस जगह पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो देखिए क्या होता है। देखिए ये इस तरह से खुलने लगेगा, ठीक है। देखिए ये खुल रहा है, थोड़ा टाइम ले रहा है। देखिए ये खुल गया। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, आप कंफर्म हो जाते हैं कि ये जो आपने जूता ख़रीदा है ये बिल्कुल ओरिजिनल जूता है। देखिए यहाँ पर आपको बधाइयाँ भी दे रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने जूते को चेक कर सकते हैं असली है या नकली, ठीक है।